Hello everyone, myself Sandeep Chaudhary, team chemistry CLC। आज की GURUNEETi के अंदर हम केमिकल काइनेटिक्स और सरफेस केमिस्ट्री में जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए उनके बारे में डिस्कस करेंगे और इसके थ्रू हम पूरे टॉपिक उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। तो देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन से, for the chemical reaction N2 plus 3H2 change into NH3, the correct option is. एक रिएक्शन आपको दे रखी है और उसके लिए पूछा गया कौन सी ऑप्शन है वो करेक्ट है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी रिएक्शन आपको देनी है उसके लिए रेट ऑफ रिएक्शन लिखनी है और रेट ऑफ रिएक्शन को आप प्रत्येक रिएक्टेंट और प्रत्येक प्रोडक्ट है उसकी टर्म में लिख सकते हो। देखो इसके लिए अगर आप लिखना चाहो तो आर इक्वल टू क्या लिखोगे, minus D N two upon D T. Hydrogen के लिए क्या होगा, minus one by three D H two upon D T. और वैसे ही अमोनिया के लिए देखो रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट टाइम के साथ में डिसअपियर होगा तो रिएक्टेंट के लिए तो नेगेटिव साइन लगाओगे और प्रोडक्ट है उसके लिए पॉजिटिव साइन लगाते हैं। तो कितना आएगा, one by two D N S three upon D T. अब देखिएगा पहले ऑप्शन से स्टार्ट करते हैं, नाइट्रोजन और अमोनिया, इसको रिलेट कर रहा है रेट के टर्म में। तो रेट के टर्म में देखो नाइट्रोजन के लिए क्या होगा, माइनस डी रेट, नाइट्रोजन के रेस्पेक्ट में लिखेंगे तो होगा minus D N two upon D T, और अमोनिया इसकी रेस्पेक्ट में लिखेंगे तो क्या होगा, one by T D N S three upon D T, दोनों बराबर है और ये फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है तो फर्स्ट आपका करेक्ट हो गया। बाकी को भी आपको रिलेट करके देख सकते हो, जैसे हाइड्रोजन और अमोनिया, इन दोनों को अगर आपको रिलेट करना चाहिए तो हाइड्रोजन और अमोनिया का तो ये वाला रिलेशन बनेगा minus one by three D H two upon D T equal to one by two D N S three upon D T, ये रिलेशन है। अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी बनाना चाहो तो क्या बनेगा, minus two D H two upon D T equal to क्या होगा, three N S three upon D T. तो ये वाला ऑप्शन तो गलत हो गया। देखो ये वाला बनेगा minus two D H two upon D T equal to होगा वन बाई टू, सॉरी इधर थ्री से क्रॉस मल्टीप्लाई किया, three D N S three upon D T, second गलत हो गया। ऐसे ही आप अगर इसको रिलेट करना चाहो, थर्ड वाले को रिलेट करना चाहो तो थर्ड के लिए वाला होगा minus one by three D S two upon D T. Third option को आप देखो ये नेगेटिव होगा और जबकि इसके लिए वाला साइन कैसा आता है, पॉजिटिव साइन आता है प्रोडक्ट के लिए, तो ये भी गलत हो गया, ठीक है ना। और नाइट्रोजन और अमोनिया दोनों को रिलेट कर सकते हैं। कंसेप्ट क्या बनाना है, जब भी इस टाइप की कोई रिएक्शन आपको गिवन हो तो सबसे पहले रेट ऑफ रिएक्शन को लिखना है और रेट ऑफ रिएक्शन को हम प्रत्येक रिएक्टेंट और प्रत्येक प्रोडक्ट है उसके टर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। रिएक्टेंट के लिए नेगेटिव साइन आएगा, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को इन्वॉल्व करते हैं रेट के अंदर, हालांकि डिसअपियर और अपीयर होने की रेट में उसको हम इन्वॉल्व नहीं करते, ठीक है। तो इसे आपको कोरिलेट कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Second question, for a reaction four A plus three B change in six C plus nine D, ये एक रिएक्शन आपको गिवन है और इसके लिए दे रखा है rate of formation of C six into ten to power minus two mole litre inverse second inverse and rate of disappearance of A is four into ten to power minus two mole litre inverse second inverse. The rate of reaction and about of B consumed in interval of ten second respectively will be. देखिएगा क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए इसके अंदर रिएक्शन दे रखी है four A plus three B, four A plus three B change in six C plus nine D, ये दे रखा आपको। आपको ये बताया कि प्रत्येक रिएक्टेंट और प्रोडक्ट है उसके टर्म में आपको रेट है उसको लिख सकते हो। तो यहाँ पे देखो रेट लिखना चाहोगे तो क्या होगा, rate equal to R equal to minus one by four D A upon D T minus one by three D B upon D T equal to one by six D C upon D T one by nine D D upon D T, ये लिख दिया। अब देखो यहाँ पे rate of formation, rate of formation of C, C है इसके फॉर्मेशन है उसकी रेट की बात करोगे तो सी के फॉर्मेशन की रेट आपको दे रखी है six into ten to power minus two. C है इसके formation, rate of appearance and rate of formation या अपीयरेंस, उसमें स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट उसको इन्वॉल्व नहीं करते। तो देखो सी के रेस्पेक्ट में आप बात करना चाहो तो देखिए क्या लिखेंगे आप, ये था one by six rate DC upon D T, ये, और इसकी वैल्यू आपको गिवन है, इसकी वैल्यू आपको गिवन है, इसकी वैल्यू रख दो one by six into six into ten to power minus two, ये गिवन है ना six into ten to power minus two. तो आपके पास में देखो क्या होगा, सिक्स से सिक्स कैंसिल आउट, तो क्या बनेगा one into ten to power minus two. तो आप इस रिएक्शन की रेट को आप देखोगे तो इस रिएक्शन की रेट आएगी आपके पास में one into ten to power minus two. अब देखिए और पूछा इसके अंदर, नेक्स्ट आपको यहां पे कैलकुलेट करना है amount of B consumed in interval of ten second respectively will be. तो बी है वो कितना कंज्यूम होगा इसकी बात करें, बी ए वाला होता ना, ये बी है, ये कितना कंज्यूम होगा। देखो बी के रेस्पेक्ट में क्या था, R equal to minus one by three D B upon D T, ये बी है इसके कंज्यूम होने को बता रहा है, ठीक है। रेट आपके पास में कितना है, नेगेटिव साइन कंज्यूम होने को बताएगा, तो रेट आपके पास में one into One into ten to power minus two minus one by three B consume हो रहा है कितने टाइम इंटरवल में, टेन। देखो कितने सेकंड में, कितने इंटरवल में, टेन सेकंड में। तो ये वैल्यू आप टाइम कितना रखोगे, टेन। तो आपके पास में देखो क्या होगा, डीबीए कितना कंज्यूम हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई करो इधर तो कितना हो गया, thirty into ten to power minus two. तो रिएक्शन की रेट है वो रिएक्शन की रेट आपने देखी आपके पास में आ रही है one into ten to power minus two और बी है वो कितना कंज्यूम होगा, thirty into ten to power minus two. तो कौन सा ऑप्शन आ गया, one into ten to power minus two और ये होगा thirty into ten to power minus two. Clear? Next देखिएगा, the concentration of a reactant change from 0.03 to 0.02 in 20 minute for the reaction, a change in B. The average rate of reaction in unit mole liter inverse second inverse is average rate क्या होता है, plus minus change in concentration upon taken time. और कंसंट्रेशन में चेंज क्या होगा, final concentration minus initial concentration upon time interval. तो यहां पे देखो प्लस और माइनस का साइन आपने लगाया, प्लस का साइन किसके लिए लगाते हो आप, प्लस का साइन किसके लिए होगा, फॉर प्रोडक्ट, और माइनस ये साइन किसके लिए होता है, रिएक्टेंट। ये तो होगा रिएक्टेंट के लिए और प्लस साइन किसके लिए आएगा, प्रोडक्ट के लिए। अब यहां पे आप देखो, यहां पर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन चेंज हो रही है, तो आप क्या लिख सकते हो इसको, R equal to minus D C upon D T या minus C final minus C initial upon time interval T two minus T one, then rate equal to final concentration आपके पास में कितनी है, फाइनल होगी 0.02, इनिशियल कंसंट्रेशन कितनी थी 0.03, टाइम इंटरवल कितना होगा 25 मिनट में, आपको किसमें कैलकुलेट करना है, सेकंड। ठीक है, तो यहां पे ये वाला वैल्यू कितना होगा, माइनस जीरो पॉइंट वन, पहले नेगेटिव साइन है तो कितना होगा, प्लस का point zero one upon 25 into sixty, ये वैल्यू आएगी आपके पास में। इसको आप डिवाइड करते हो तो ये वाली वैल्यू आती है, कैलकुलेशन की वैल्यू आती है point zero six six into ten to power minus four. ठीक है, ऐसे कर सकते हो ना, ये वाला क्या लिख सकते हो आप, ten to power minus two, ten की पावर माइनस फोर में करोगे तो टेन की पावर हंड्रेड है उसे मल्टीप्लाई कर दो, हंड्रेड है उसे डिवाइड कर दो, तो ये भी ऊपर चला गया तो कितना होगा ten to power minus four, और इसको फिर आप डिवाइड करके देख रहे हो टेन, ये डिवाइड फिर करके देखोगे तो वैल्यू आएगी पॉइंट जीरो सिक्स। ठीक है, ये तो कैलकुलेशन। कंसेप्ट क्या है, एवरेज कंसंट्रेशन आपको कैलकुलेट करनी हो, सॉरी एवरेज रेट कैलकुलेट करनी हो तो change in concentration upon taken time, और ये ध्यान रखना रिएक्टेंट के लिए नेगेटिव साइन लगाना है और प्रोडक्ट के लिए पॉजिटिव साइन लगाना है, क्योंकि रेट हमेशा पॉजिटिव होती है। ठीक है, For a reaction A plus B change in C और रिएक्शन उसकी रेट, देखो रिएक्शन है उसकी रेट आपको दे रखी है कि A to the power three by two and B to the power minus one by two. If the concentration of both A and B become 4 time then the rate of reaction is, दोनों की कंसंट्रेशन को 4 टाइम आपने कर दिया तो देखो आर क्या होगा, ये वाला 4 टाइम किया थ्री बाई टू, ये भी आपने 4 टाइम किया, कितना होगा minus one by two, base same है तो मल्टीप्लीकेशन में होता है तो पावर उसको ऐड कर देते हो तो क्या होगा 4, इसकी पावर थ्री बाई टू और माइनस वन बाई टू तो कितनी होगी 1, तो रेट कितने टाइम हो जाएगी 4 टाइम। ठीक है, बहुत सिंपल है। देखो ये रेट का रेट इक्वेशन दे रखी है आपको, एक ही कंसंट्रेशन को टू, अ, फोर टाइम किया, ये भी कितना टाइम किया है 4 टाइम किया है, ये देखिए 4 टाइम किया दोनों को, तो बेस सेम होता है तो पावर है, मल्टीप्लीकेशन में पावर को ऐड किया तो पावर को ऐड करने पे कितना होगा 1, इसका मतलब कितने टाइम हो गए 4 टाइम। नेक्स्ट देखिएगा, an increase in the concentration of the reactant of a reaction lead to change in, किसके अंदर चेंज आएगा? जब भी हम रिएक्टेंट है उसकी कंसंट्रेशन को इंक्रीज करेंगे तो उसके जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है वो रैंडमली मोशन करते हैं, ठीक है, तो वहां पे यूनिट वॉल्यूम होता है उसके अंदर कोलिजन उसके नंबर इंक्रीज हो जाते हैं, और कोलिजन उसके नंबर इंक्रीज हो गए इसका मतलब क्या होगा, कोलिजन फ्रीक्वेंसी वो चेंज हो जाएगी। ठीक है, देखो ये रिएक्टेंट है, ये मान लेते हैं प्रोडक्ट में जा रहा है, तो यहां से यहां तक की थ्रेशोल्ड एनर्जी है, ये वाली एक्टिवेशन एनर्जी होती है फॉरवर्ड डायरेक्शन की, इधर ये एक्टिवेशन एनर्जी है बैकवर्ड डायरेक्शन की, delta H enthalpy of reaction है, हीट ऑफ रिएक्शन वो होता है activation energy forward minus activation energy backward, जिसके बेसिस पे एंडोथर्मिक रिएक्शन या एक्सोथर्मिक रिएक्शन है उसको आप डिटरमाइन कर सकते हो। लेकिन यहां पर इसके अमाउंट बढ़ाने से इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इनमें ये ग्राफ तो फिक्स रहेगा, सिर्फ जो कोलिजन फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ जाएगी। ठीक है, क्योंकि यूनिट वॉल्यूम में जो कॉलिजन है उसके नंबर इंक्रीज होंगे। नेक्स्ट देखिएगा, a reaction A change in product follow first order kinetics. In 40 minutes the concentration of X changes from 0.1 to 0.025 m. Then the rate of reaction when the concentration of X is 0.01 m. देखो फर्स्ट ऑर्डर की काइनेटिक्स है और आप जानते हो रेट, फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स के लिए रेट क्या होगी, R equal to होता है K A to the power 1। और यहां पर इस रिएक्शन की रेट पूछी है, कब पूछी है, जब X है इसकी कंसंट्रेशन कितनी है 0.01। इसका मतलब हमें किसको कैलकुलेट कर लेना है, K को कैलकुलेट कर लेना है। K की वैल्यू आप कैलकुलेट करोगे K equal to 2.303 upon T, कितना है 40 मिनट के अंदर ये लॉग C naught upon C T होता है इनिशियल और टी टाइम के ऊपर कंसंट्रेशन। इनिशियल कंसंट्रेशन कितनी है 0.1 और टी टाइम पे कितनी है 0.025। ये पॉइंट रिमूव किया 10, इसको करेंगे तो कितना होगा 1000, ये कैंसिल आउट कितना हो गया 4। तो K equal to हमारे पास में कितना आ रहा है 2.303 अपॉन 40। लॉग फोर, लॉग फोर की वैल्यू कितनी होती है 0.6, ये वैल्यू आती है, ठीक है। तो ये वाली K है, इसकी वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दो, तो R equal to K की वैल्यू पुट करोगे 2.4, ऑलमोस्ट मैं 2.3 लिख देता हूं इसको, चलो 2.4 लिख दिया या 3 कर लो, 2.3 अपॉन 40 इंटू 0.6, इसको मैं क्या लिख सकता हूं 10 टू the power minus two, ये पॉइंट भी हटा दो, ये पॉइंट भी हटा दो, कितना हो जाएगा 10 to the power minus two और हो जाएगा। और इसको मल्टीप्लाई किया 3, ये कितना हो गया 20, और इसको देखो 3 3 जा 9 6 और ये हो गया 20, और इसको डिवाइड करोगे कितना होगा 3.4, और पहले से कितना है 10 टू the power minus four, ठीक है। तो कौन सा हो गया थर्ड वन। कंसेप्ट मैटर करता है, कंसेप्ट आपको क्या बोल रहा है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की रेट होती है R equal to K A to the power 1, concentration आपको गिवन है, इस वाली कंसंट्रेशन पे रेट कैलकुलेट करनी है, तो आपको किसकी वैल्यू पुट कर देनी है, के है इसकी वैल्यू पुट कर देनी है। और के फर्स्ट ऑर्डर के लिए होता है point two point three zero three upon T log C naught upon C T, इसे कैलकुलेट कर लेंगे। When initial concentration of reactant is doubled in a reaction, its half life period is not affected, the order of the reaction is, देखो टी हाफ का इनिशियल के साथ में क्या रिलेशन होता है, ये relation T half is directly proportional A to the power n minus one, ये रिलेशन आता है। अब देखो जीरो ऑर्डर के लिए आप बात करोगे तो जीरो के लिए एन की वैल्यू जीरो रखोगे तो T half directly proportional A to the power n minus one, ये रखा, तो ये वाली वैल्यू जीरो रखी तो क्या होगा ए इनवर्स, तो आप क्या लिखोगे T half directly proportional A. First order reaction के लिए अगर आप बात करोगे तो इसकी वैल्यू कितनी रखोगे वन, तो टी हाफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ये वाला वन माइनस वन कितना होगा जीरो, और किसी पर भी पावर जीरो इसका मतलब कितना होगा वन, यानी वो कांस्टेंट होगा, डिपेंड नहीं करेगा। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन उसमें डिपेंड नहीं करेगा। सेकंड में भी रखोगे तो एन माइनस वन रखा तो टू माइनस वन कितना जाएगा वन, तो ये क्या होगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल। यानी हाफ लाइफ होता है वो जीरो ऑर्डर रिएक्शन में इनिशियल कंसंट्रेशन है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, फर्स्ट ऑर्डर में डिपेंड ही नहीं कर रहा, और सेकंड ऑर्डर के अंदर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। क्लियर? नेक्स्ट देखिए, The rate constant of the reaction A change in B is 0.6 into ten to the power minus three mole per second. ठीक है, रेट कांस्टेंट से आप क्या बता दो, जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। If the concentration of A is 5 m, then the concentration of B after 20 minute, zero order reaction K की यूनिट के बेसिस पे हमें पता चला zero order reaction A change in B। इसमें क्या होता है जीरो ऑर्डर रिएक्शन में, x इक्वल टू क्या होगा, के टी। कितना x है वो डिसोसिएट हो रहा है, ये x क्या होता है, डिसोसिएटेड अमाउंट को बता रहा है, जो किसके बराबर है, के टी है उसके बराबर है, टी टाइम के ऊपर डिसोसिएटेड अमाउंट। तो x इक्वल टू k है, k की वैल्यू आपके पास में कितनी है, k की वैल्यू हाँ आपको गिवन है six into ten to power minus four रख देते हैं, point six into ten to power minus three है, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, six into ten to power minus four. और टाइम ये वाली पर सेकेंड में, तो इसको भी किसमें लेना पड़ेगा, सेकेंड में, ट्वेंटी इंटू कितना होगा, सिक्सटी। ठीक है, तो देखो कितना होगा, टू जीरो है, ये कैंसिल आउट, तो ये कितना होगा, माइनस टू, ये होगा ट्वेल्व इंटू सिक्स, कितना होता है, seventy two into ten to power minus two, तो कितना होगा, जीरो पॉइंट सेवन टू। ठीक है, तो ये x ये प्रोडक्ट, ये देखो डिसोसिएट होगा, ये मान लेते हैं C है, ये जीरो है, तो ये x dissociate हुआ तो ये कितना बन जाएगा x, और x किसके बराबर होता है जीरो ऑर्डर रिएक्शन में, kt इसके इक्वल होता है। ठीक है, next question number nine, the rate of a first order reaction is 0.04 mole litre inverse second inverse at 10 second, यानी T1 अगर 10 सेकेंड है तो वहां पर रेट आपको दे रखी है R1, इसकी वैल्यू गिवन है 0.04 and 0.03 mole litre inverse second inverse at 20 degree 20 second. T2 की वैल्यू जब 20 आपने की तो वहां पर आपके पास में रेट है, उसकी वैल्यू आपके पास में कितनी आ रही है, 0.03। The half life period of the reaction is, reaction उसका हाफ लाइफ पीरियड है, ये आपको कैलकुलेट करना है, यानी टी हाफ कैलकुलेट करना है। और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन उसके लिए टी हाफ का फॉर्मूला हम जानते हैं, टी हाफ इक्वल टू क्या होता है, T half equal to point six nine three upon K. तो हमें दो टाइम और रेट आपको गिवन है, जिसके बेसिस पे आपको क्या कैलकुलेट करना है, के है, इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है। और दो टाइम के लिए हमें रेट कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी आती है, ये वाली वैल्यू होती है K equal to two point three zero three upon time interval T two minus T one log R one upon R two, initial rate upon final rate. तो दो टाइम आपको दे रखे हैं जिसपे रेट आपको गिवन है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए, तो यहां से आप रेट कांस्टेंट कैलकुलेट कर लेंगे। देखिएगा K equal to two point three zero three, time interval कितना होगा ten log R one upon R two. Initial rate आप देखते हो तो इनिशियल रेट आप देख रहे हैं, इनिशियल रेट कितनी है पॉइंट जीरो फोर और फाइनल रेट है पॉइंट जीरो थ्री।
तो ये वैल्यू है पॉइंट जीरो फोर और ये वैल्यू होगी पॉइंट जीरो थ्री, तो कितना होगा फोर बाई थ्री। तो k इक्वल टू आप देखोगे तो k इक्वल टू हमारे पास में क्या आ रहा है two point three zero three upon ten log four by three ये आ रहा है। तो k इक्वल टू क्या होगा आपके पास में पॉइंट टू, ये क्या होगा log four minus log three, इसको सॉल्व करोगे अपॉन में होता है तो माइनस कर देंगे, log four minus log three, log four इसकी अप्रोक्स वैल्यू होती है जीरो पॉइंट सिक्स, ये होता है जीरो पॉइंट फोर एट, हाँ, तो डिफरेंस होगा जीरो पॉइंट वन टू। तो k की वैल्यू हमारे पास में आएगी zero point two three into zero point one two, ये वाली वैल्यू आ रही है जिसको आप सॉल्व कर रहे होगे तो इसकी वैल्यू अप्रोक्स वैल्यू आप लिख देते हैं तो ये वैल्यू आएगी पॉइंट जीरो टू सेवन के आसपास आती है, ठीक है ना, अप्रोक्स वैल्यू है जिसको हमें यहाँ पे रखना है, के की जगह रखना है, तो आप लिखोगे जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री और अप्रोक्स वैल्यू रखने है जीरो पॉइंट जीरो टू सेवन, तो ये वैल्यू अप्रोक्स आ जाती है ट्वेंटी फोर। तो कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर फोर। सिंपल सा है, दो टाइम इंटरवल गिवन आपको, दो टाइम गिवन है और फर्स्ट ऑर्डर के लिए रेट गिवन आपको, तो रेट कांस्टेंट का फॉर्मूला ध्यान में रखना है, k इक्वल टू होता है two point three zero three upon T two minus T one log R one upon R two, जिसके बेसिस पे रेट कांस्टेंट आ जाएगा और टी हाफ और रेट कांस्टेंट का ही रिलेशन। नेक्स्ट देखते हैं, a first order reaction has specific reaction rate of ten to the power minus two. Specific rate यानी रेट कांस्टेंट है कितना होगा ten to the power minus two. How much time will it take for twenty gram of the reactant to reduce to five gram? twenty gram है वो फाइव तक जाने में कितना टाइम लगेगा? तो सिंपल सा देखो, फर्स्ट ऑर्डर के लिए आप ऐसे कर सकते हो, एक टी हाफ के बाद में ये कितना हो जाएगा, हाफ टेन हो जाएगा, एक और टी हाफ इसको लगेगा तो ये कितना हो जाएगा फाइव। इसका मतलब ट्वेंटी से फाइव जाने के लिए टेकन टाइम है वो किसके बराबर है, टू टी हाफ है, इसके इक्वल है। क्लियर हुआ? और टी हाफ की वैल्यू आप जानते हो, टी हाफ इक्वल टू होता है point six nine three divide by ten to the power minus two, यानी ऊपर जाएगा तो हंड्रेड होगा, कितना होगा सिक्सटी नाइन पॉइंट थ्री, ये इसका टी हाफ आ गया। तो रखो two into sixty nine point three, तो वैल्यू कितनी आ गई आपके पास है one thirty eight point six. तो first one is correct. Next question देखिएगा, when initial concentration of a reactant is doubled then half life period of zero order reaction. तो देखो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए क्या होता है, टी हाफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ए बाई टू, ये होता है। देखो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए होता है ना एक्स इक्वल टू क्या होता है के टी, टी हाफ होगा तो इनिशियल कंसंट्रेशन का हाफ हो जाएगा तो ए बाई टू के होता है, यानी टी हाफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होगा ए बाई टू, या ये कह सकते हो टी हाफ है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा ए इनिशियल कंसंट्रेशन के। अब इनिशियल कंसंट्रेशन को आप डबल करोगे तो टी हाफ की वैल्यू भी डबल हो जाएगी, तो कौन सा होगा डबल।
नेक्स्ट देखिए, if the rate constant for a first order reaction is K and time T required for the completion of 99% of the reaction is given by, देखो आपके पास में 100%, उसको एक T90 के बाद में कितना रिमेन होगा 10, इट मींस 90% वो कंज्यूम हो गया। और यहां पे आपको दे रखा है 99%, तो इसका भी T90 आप देखोगे तो कितना बचेगा 1। यहां पे देखो 100 था और आपके पास में 1 रिमेन है, इसका मतलब कितना हो गया ये 99%। और 99% रिएक्शन कंप्लीट होने में आपको कितने T90 required है, 2 T90। Required T90 कितना होगा, 2 T90%, ये रिक्वायर्ड। अब देखिए T90 का T half के साथ में रिलेशन होता है, T90 ये होता है 3.3 T half है, इसके बराबर होता है। तो आप इसकी जगह वैल्यू रखोगे तो क्या होगा, 6.6 T half, और T हाफ इक्वल टू आप जानते हो T हाफ इक्वल टू क्या होता है, 0.693 अपॉन K, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, T half. तो वैल्यू रखोगे 6.6 इंटू 0.693 अपॉन K, तो वैल्यू आ गई आपके पास में 4.6 अपॉन K। ठीक है, तो आपको ऑप्शन हो गया फर्स्ट। सिंपल बेटा, 90% कंप्लीट हो रहा है तो 10 रिमेन है, फिर 10 का 90% कितना रिमेन होगा 1, इसका, इसका मतलब कंज्यूम कितना होगा 99%। कितने T90 लगे, 2 T90। T90 का T half के साथ रिलेशन है, ये वाला रिलेशन है T90 equal to 3.3 T half, और T half का K के साथ रिलेशन होता है 0.693 अपॉन K। Clear हुआ? नेक्स्ट देखते हैं, the rate constant for a first order reaction is, rate constant आपको गिवन है, the time required to reduce 2 gram of reactant to 0.2 gram. Initial आपके पास में अमाउंट है 2, वो कितना हो जाए 0.2। तो देखो T equal to 2.303 upon 4.606 into 10 to the power minus 3 log initial amount 2 और फाइनल 0.2 कितना हो गया 10, और log 10 इसकी वैल्यू कितनी होती है 1। Then T equal to 2.303 upon 4.606, ये ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा 1000, ये कितना हुआ 2, 1000 डिवाइड बाई 2 तो कितना होगा 500 सेकेंड। बहुत इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, the given graph is represent of kinetics reaction. यहां पर देखो y axis है उस पे y दे रखा है, x axis पे दे रखा है x, और ये बना रखा है y और x एक दूसरे पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं। पहले लाइन का मतलब क्या है, कांस्टेंट टेम्परेचर पे वो डिपेंड नहीं कर रहे। और आपके जो ऑप्शन है वो जीरो ऑर्डर और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन उसके लिए रिलेट कर रखे। तो आप देखो आपके पास में जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए आप जानते हो R equal to K A की पावर जीरो, और किसी पर भी पावर जीरो इसका मतलब उसकी वैल्यू वन है, डिपेंड नहीं कर रहा है, तो यहां पर आर है वो कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करेगा जीरो ऑर्डर के लिए। और फर्स्ट ऑर्डर के लिए आप देखते हो तो देखो टी हाफ का एक फॉर्मूला होता है, टी हाफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है one upon A to the power N minus one, ये होगा। जीरो ऑर्डर लिखोगे तो क्या होगा, T half directly proportional A. First order reaction है तो वन माइनस वन, तो पावर कितनी होगी zero. It means first order reaction के लिए टी हाफ है वो इनिशियल कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं कर रहा, तो इसका मतलब जीरो के लिए और फर्स्ट के लिए बात करोगे तो ये क्या होगा, T half and concentration, initial concentration. तो जीरो के लिए तो कंसंट्रेशन पे रेट डिपेंड नहीं कर रहा इनिशियल पे, और फर्स्ट ऑर्डर के लिए क्या होगा, टी हाफ है वो डिपेंड नहीं करेगा। अब ऑप्शन चेक कर लेते हैं। जीरो ऑर्डर रिएक्शन है रेट एंड कंसंट्रेशन, ठीक है, और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, देखो जीरो ऑर्डर के लिए कंसंट्रेशन और टाइम नहीं, रेट कांस्टेंट और कंसंट्रेशन ये भी गलत होगा। जीरो ऑर्डर के लिए क्या होना चाहिए, रेट और कंसंट्रेशन, और फर्स्ट ऑर्डर के लिए क्या होना चाहिए, टी हाफ और कंसंट्रेशन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका, सेकंड वन। नेक्स्ट देखिए, for a first order reaction a change in product initial concentration of A is 0.1 m which become 0.01 m after 5 minute. Rate constant for the reaction is in minute inverse. तो देखो इजी क्वेश्चन है, rate constant K equal to क्या होगा, 2.303 divide by 5 log initial concentration है 0.1, ये कितनी होगी 0.001, आप ये लिख सकते हो 2.303 डिवाइड बाई 5 लॉग, इसको सोल्व करोगे तो कितना होगा 100, और लॉग 100 की वैल्यू होती है 2, तो आपके पास में कितना है 2.3 लिख देता हूं इसको मैं 2 डिवाइड बाई 5, तो कितना हुआ 4.5 डिवाइड बाई 5, और 4.6 डिवाइड बाई 5 अप्रोक्स कितना आता है 0.9। Clear. The half life of a first order reaction is 2000 year. If the concentration of after 8000 year is 0.02 m, the initial concentration is. देखो कि आपका क्वेश्चन सॉल्व करने का बहुत इजी सी ट्रिक है। अगर आपको इनिशियल कंसंट्रेशन गिवन है तब हाफ करते चलो, और अगर आपको रिमेनर फिर इनिशियल पूछी जाए तो डबल करते हुए चलो, सिंपल है। देखो ये क्या बोल रहा है कि आपके लास्ट में कितनी रिमेन है 0.02, तो इसका मतलब ये 0.02 है कितने ईयर के बाद में 2000 टी हाफ है ना 2000 है ना, ईयर पहले डबल थी तो कितना होगा 0.04, ये 2000 पहले ईयर पहले ये वाली भी डबल तो कितने होगा 0.08, ये 2000 से पहले ये वाली भी डबल थी तो ये कितना होगा 1.6, और 2000 ईयर है उससे पहले ये वाली भी डबल थी तो कितना होगा 0.32। तो देखो कितने ईयर हो गए 2000, 2004, 6 और कितना हो गए 8, तो कितना हुआ 0.32। सिंपल सा मेथड है। इनिशियल गिवन है तब तो हाफ करते हुए चलो, और फाइनल गिवन है इनिशियल पूछी जाती है तब डबल करते हुए चलो। Simple method. The correct difference between the first and second order reaction is that, देखो आपको एक्सप्लेन कर देते हैं कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है आर क्या हुआ, कंसंट्रेशन इस पर डिपेंड कर रही है इनिशियल पे, के सेकंड ऑर्डर के लिए इनिशियल पे डिपेंड कर रही है। लेकिन अगर आप टी हाफ को रिलेट करोगे तो टी हाफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है one upon A to the power N minus one. तो आप जीरो के लिए बात करोगे तो एन की वैल्यू जीरो आपने रखी तो टी हाफ ए इनवर्स यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा ए। अगर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन लिखा आपने तो वन रखोगे तो टी हाफ है वो ए के ऊपर डिपेंड नहीं कर रही है, ये डिपेंड ही नहीं कर रही इस पे। और एन इक्वल टू टू रखा तो ये क्या होगा, T half inversely proportional A. It means first order reaction और सेकंड ऑर्डर रिएक्शन को कैसे डिफरेंशिएट कर रहे हो, अगर वो इनिशियल कंसंट्रेशन पे उसका टी हाफ डिपेंड कर रहा है तो सेकंड ऑर्डर रिएक्शन, और डिपेंड नहीं कर रहा तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। देखिएगा the correct difference, the first order reaction can be catalyse, second नहीं, दोनों कैटलाइज हो सकती है। The rate of first order reaction does not depend on the reactant concentration, depend करता है। The half life of first order reaction does not depend on initial concentration, the half life of second order reaction depend on initial concentration. तो कौन सा हो गया, थर्ड। नेक्स्ट देखो, activation energy of a reaction can be determined from the graph, from the slope of which of the following graph. देखो एल एन फॉर्म में आरएनएसी की एल एन फॉर्म क्या होती है, एल एन के इक्वल टू होता है L N A minus E A upon R T. तो इसको वाई एक्सिस पे रखेंगे, वन बाई टी है, इसको एक्स एक्सिस पे रखेंगे, साथ में मल्टीप्लीकेशन है वो स्लोप को रिप्रेजेंट करता है और रिमेनिंग हो गया इसका इंटरसेप्ट। तो देखो एक्टिवेशन एनर्जी स्लोप के बराबर है, कितना होगा minus E A upon R, किसके बराबर होगा माइनस एम के बराबर। इससे कैलकुलेट कर ले, ठीक है। तो कौन सा होगा, L N K versus one by T. The reaction having equal activation energy forward and reverse, तो डेल्टा एच क्या होगा, देखो एक्टिवेशन एनर्जी फॉरवर्ड और रियर से हम एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन या heat of reaction delta H को डिटरमाइन करते हैं। क्या होगा, डेल्टा एच होता है activation energy forward direction minus activation energy backward direction. अगर फॉरवर्ड की वैल्यू बैकवर्ड से ज्यादा है तब तो endothermic reaction, backward is greater than forward then exothermic reaction. अगर ये दोनों बेटा इक्वल है तो ये प्लस और माइनस इक्वल होगा तो डेल्टा एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। क्लियर हुआ?
नेक्स्ट देखिएगा, what is the activation energy for a reaction if it's rate double when the temperature is raised from 20 degree centigrade to 35 degree centigrade। तो देखो दो डिफरेंट टेम्परेचर आपको गिवन हो तो क्या लगाते हो, आरएनएस इक्वेशन की लॉग इक्वेशन है उसको कोरिलेट करेंगे, log K two upon K one two point three zero three, sorry ये फिर से लिख देते हैं, log K two upon K one equal to होता है E A upon two point three zero three R T two minus T one upon T one into T two. Rate पहले की कंपैरिजन में डबल हो गई या रेट कांस्टेंट डबल हो गया, तो ये पहले कंपैरिजन में डबल है, तो क्या होगा log two E A upon two point three zero three R की वैल्यू किलो जूल में 8.3, ये वैल्यू देखो किलो जूल में गिवन, तो 8.314 डिवाइड बाई 1000 तो ऊपर आ जाएगा डिफरेंस, ये हो गया 15, केल्विन में लेते हैं 293 308, ये वो सॉल्व करते हैं, यहीं पे बता देते हैं। लॉग 2 इसकी वैल्यू होती है 0.3 E A into ten to the power three और ये हुआ 2.3 इंटू 8.3 और ये हुआ 15 अपॉन 293 इंटू 308। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे ई ए है, क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे आता है 34.7, तो कौन सा हो गया फर्स्ट वन, ठीक है। अब देखो for a reaction A change in B, enthalpy of reaction is minus 4.2 and the enthalpy of activation is 9.6, तो कौन सा करेक्ट है? देखो एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन आपको दे दी नेगेटिव, इसका मतलब कौन सी प्रोसेस होगी, एक्सोथर्मिक प्रोसेस। और एक्सोथर्मिक प्रोसेस कब होती है, जब activation energy backward direction is greater than forward direction. यही होता है ना, delta H equal to activation forward minus activation backward. Negative sign कब आएगा, जब बैकवर्ड की ज्यादा होगी, इट मींस ये हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखो फॉरवर्ड की ज्यादा, ये फॉरवर्ड की ज्यादा, यहाँ पे दोनों क्या हो गया इक्वल, तो ये एक्सोथर्मिक है, ये दोनों एंडोथर्मिक हो गए, यहाँ पे delta is zero. The slope of Arrhenius plot L N K versus one by T और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए value minus five into ten to power three kelvin, the value of E A for the reaction is, ठीक है। तो आप देखो हमने ये देखा कि L N K equal to L N A minus E A upon, अच्छा एल एन फॉर्म में देखा L N K equal to L N A minus E A upon R T.
तो ग्राफ इनके बीच में, ये वाई एक्सिस पे, ये एक्स पे है, मल्टीप्लीकेशन स्लोप को रिप्रेजेंट करता है, रिमेनिंग इंटरसेप्ट। तो स्लोप हमारे किसके बराबर है, ई ए अपॉन आर। तो माइनस ई ए अपॉन आर ये किसके इक्वल आ रहा है, minus five into ten to the power three, ये माइनस कैंसिल आउट, तो E A equal to five into ten to the power three into R, R की वैल्यू होती है eight point three one four और किलो जूल में तो divide by thousand, cancel out, eight five जा फोर्टी, यानी अप्रोक्स forty one point five. Clear. Next देखो सरफेस केमिस्ट्री के आगे तो आपकी केमिकल काइनेटिक्स है उसके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो चुके हैं। अब सरफेस पे देखिएगा, which of the following statement is correct for the spontaneous adsorption of gas. Spontaneously adsorption के लिए डेल्टा, डेल्टा जी है उसकी वैल्यू नेगेटिव होनी चाहिए। डेल्टा जी इक्वल टू क्या होगा, delta H minus T delta S, ये वैल्यू होती है। जब भी गैस का लिक्विफिकेशन होता है तो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, इसका मतलब डेल्टा एच की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। और जब गैस लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है तो एंट्रोपी है वो डिक्रीज हो रही है, तो डेल्टा एस है उसकी वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। तो ओवरऑल क्या बनेगा, delta G equal to minus delta H plus T delta S. और स्पॉन्टेनियस प्रोसेस कब होगी, स्पॉन्टेनिटी के लिए डेल्टा जी क्या होना चाहिए, नेगेटिव। इसका मतलब डेल्टा एच की नेगेटिव वैल्यू होती है वो टी डेल्टा एच से ज्यादा होनी चाहिए, क्योंकि ये भी नेगेटिव है। तो ओवरऑल नेगेटिव कब बनेगा, जब डेल्टा एच की वैल्यू बहुत ज्यादा नेगेटिव में हो, तभी तो ओवरऑल क्या बनेगा, नेगेटिव। अब ऑप्शन को चेक करते हैं, delta S is negative and therefore delta S should be positive. नहीं, पॉजिटिव होने पे तो एंडोथर्मिक हो जाएगी ना, सॉरी डेल्टा जी की वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी, और स्पॉन्टेनिटी के लिए डेल्टा जी है उसकी वैल्यू नेगेटिव होनी चाहिए। सेकंड देखो, डेल्टा एस नेगेटिव है इसलिए delta S should be highly negative. Clear हुआ, ये हमने एक्सप्लेन किया। कौन सा होगा, सेकंड वन। देखो वैसे बेटा सरफेस केमिस्ट्री के मैक्सिमम क्वेश्चन वो थ्योरेटिकल चीजें हैं, लेकिन वो थ्योरेटिकल में भी बहुत से कंसेप्ट ऐसे बनते हैं कि वो आपको पिक करने चाहिए। जैसे ये वाला कंसेप्ट है, बच्चे याद कर लेते हैं लेकिन कहीं मिस्टेक हो जाती है। कुछ याद करने वाला भी इस वाले चैप्टर में, उसको आप डायरेक्ट भी देख सकते हैं। देखो which which one of the following characteristic is association of adsorption. अभी आपको बताया एडजॉर्प्शन के लिए डेल्टा जी क्या होना चाहिए, नेगेटिव। डेल्टा एच है उसकी वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव। गैस का लिक्विफिकेशन हो रहा है और गैस लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है तो एंट्रोपी कम हो रही है, इसका मतलब डेल्टा एस उसकी वैल्यू भी क्या होगी, नेगेटिव। तो सारी वैल्यू नेगेटिव है, delta G, delta S and delta S all are negative. Clear. Which property of colloids is not depend on the charge on colloid particles? Charge पे देखो कोगुलेशन होता है, कोगुलेशन अपोजिट चार्ज होते हैं। इलेक्ट्रोफोरेसिस में भी इलेक्ट्रोड अपोजिट इलेक्ट्रोड की तरफ आयन है वो माइग्रेट करते हैं। इलेक्ट्रोस्मोसिस में भी सेम प्रोसेस होती है, लेकिन टिंडल इफेक्ट में नहीं होता।
ठीक है, क्योंकि कोगुलेशन आप जानते हो ना, पॉजिटिवली चार्ज आएंगे तभी कोगुलेट हो पाएगा। ऐसे ही इलेक्ट्रोफोरेसिस में अपोजिट इलेक्ट्रोड की तरफ अपोजिट आयन है वो माइग्रेट करेंगे। नेक्स्ट देखो, ये याद करने वाला, which property of colloidal solution is independent on charge of colloid particles, वो ही सेम हो गया, कौन सा होता है? Tyndall effect. ये तो स्कैटरिंग पे डिपेंड करता है, चार्ज से मतलब नहीं। Fog in colloidal solution is, fog लगता है ना सुबह के टाइम में, तो गैस के अंदर क्या होता है? लिक्विड, गैस का लिक्विफिकेशन होता है ना, वो मिक्स हो जाता है, क्या होता है? लिक्विड इन गैस होता है। ये आप डायरेक्ट याद कर सकते हैं। On which of the following property does the coagulation power of an ion depend? देखो आयन की बेटा ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आयन की कोगुलेशन पावर के लिए पहले हमें ये पता होना चाहिए कि वो आयन पॉजिटिवली चार्ज या फिर नेगेटिवली चार्ज है। अगर पॉजिटिवली चार्ज है तो कोगुलेट होगा नेगेटिव से, उस कंडीशन में नेगेटिव का जितना ज्यादा मैग्नीट्यूड होगा वो उतना ज्यादा कोगुलेट करेगा, उसकी कोगुलेशन पावर उतनी हाई होगी। तो किस पे डिपेंड करेगा? मैग्नीट्यूड पे भी डिपेंड करेगा और साइन पे भी डिपेंड करेगा। क्लियर हुआ? इसमें बहुत जगह कंट्रोवर्शियल भी, अ, गिवन था, लेकिन अगर आप किसी आयन की बात करें तो पर्टिकुलर आयन के बारे में हमें ये पहले पता रहना चाहिए कि वो पॉजिटिवली चार्ज या फिर नेगेटिव चार्ज है, उसके बाद में आप मैग्नीट्यूड ले सकते हो। ठीक है, या एक ऐसे दे रखा है कि पर्टिकुलरली पॉजिटिवली चार्ज है, तब सिर्फ आप मैग्नीट्यूड बता सकते हो। क्लियर हुआ? Measuring zeta potential is used in determination which property of colloidal solution. Zeta potential देखो क्या होता है, जैसे, अ, ये पॉजिटिवली चार्ज सोल है, नेगेटिवली कोई भी है, जैसे ये प्लस है तो इसके ऊपर माइनस आकर ऐसे डिपॉजिट हो गया, ये एक फिक्स लेयर बना ली इसके चारों तरफ, ये फिक्स लेयर बन गई। अब इसमें अपोजिट आयन प्लस, इस पे एक डिफ्यूज लेयर है उसका फॉर्मेशन कर लेता है, और इनके बीच में ये एक डिफ्यूज लेयर बनाता है, और इसके बीच में एक पोटेंशियल डेवलप होता है जिसका नाम होता है जीटा पोटेंशियल, जो इसकी कोलॉइडल सॉल्यूशन उसकी स्टेबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, stability of the colloidal particles. The right option for the statement Tyndall effect is exhibited by, कौन सा सॉल्यूशन है जो टिंडल इफेक्ट शो करता है? कोलॉइडल सॉल्यूशन होता है, और इनमें से कोलॉइडल सॉल्यूशन होता है वो स्टार सॉल्यूशन होता है, कोलॉइडल सॉल्यूशन होता है। ठीक है, ये लर्न करने वाला है। देखो, given below are two statement. Statement first, in the coagulating of a negative sol, the flocculating power of the, uh, of the three given ions in the order of negatively solved है, ठीक है, उसको लिए कोगुलेशन पावर ये है, फेकुलेटिंग वैल्यू है, जितना ज्यादा उसमें पॉजिटिव चार्ज होगा उसकी कोगुलेशन पावर या फेकुलेटिंग वैल्यू उतनी ज्यादा होगी, तो ये सही है।
देखो ये, ये हुआ ना हार्डी शुल्ज़े रूल से। स्टेटमेंट सेकंड देखो, in the coagulating of a positively sol, positively sol है तो वहां पर क्या होगा, नेगेटिव चार्ज ज्यादा होना चाहिए, इस पे कितना माइनस वन, इस पे माइनस टू, ये माइनस थ्री, नहीं उल्टा ऑर्डर दे दिया। पॉजिटिव के लिए नेगेटिव की कोगुलेटिंग पावर देखी जाती है, जितना ज्यादा, अ, चार्ज का मैग्नीट्यूड होगा उतनी ज्यादा होगी, ठीक है। तो फर्स्ट करेक्ट है और second incorrect. Paper chromatography is an example of partition chromatography बोल देते हैं इसको, ठीक है। ये ऐसे होता है एक पेपर क्रोमेटोग्राफी में, कोई भी, अ, मान लो कि दो मेटल आपस में मिक्स हो गए, उनको एक ड्रॉप लेके यहाँ पर लगाई जाती है, फिर यहाँ पे इसको वाटर में डालते हैं, वाटर इसके साथ ही ऊपर जाता है, जिसकी वेलोसिटी ज्यादा होती है वो ऊपर चला जाता है, जिसकी वेलोसिटी कम होती है वो नीचे रह जाता है, इस टाइप से ये पार्टीशन हो जाता है, ठीक है, partition chromatography. Which of the following statement is correct? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? The value of equilibrium constant is changed is not correct पूछा है, इनकरेक्ट कौन सा? The value of equilibrium constant is changed in the presence of catalyst in the reaction at equilibrium नहीं, देखो ये इक्विलिब्रियम आ रहा है यहाँ पर, ये रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन, ये रेट ऑफ बैकवर्ड डायरेक्शन, दोनों इक्वल हो गए यहाँ पर। जैसे ही आप यहाँ पर कैटलिस्ट मिलाते हो, मान लो पॉजिटिव कैटलिस्ट है, वो रेट ऑफ रिएक्शन को क्या कर देगा, कम कर देगा, यानी लगने वाला, लगने वाले टाइम को इसको रिड्यूस कर देगा, रेट ऑफ रिएक्शन को फास्ट कर देगा, जिससे, अ, इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश होने में जो टाइम लगता है वो डिक्रीज हो जाएगा। नेगेटिव होगा तो टाइम को इंक्रीज कर देगा, लेकिन इक्विलिब्रियम स्टेट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो कौन सा इनकरेक्ट है, फर्स्ट ही। जबकि सेकंड देखो, एंजाइम कैटलाइज्ड मेनली बायोकेमिकल, ये भी सही है। Coenzyme increase the catalytic activity of enzyme, ये भी सही है, क्योंकि कोएंजाइम का काम ही क्या होता है, कैटालाइटिक एक्टिविटी एंजाइम की इंक्रीज कर देना, ठीक है। Catalyst does not initiate any reaction, ये भी सही है, उसके बाद में रिएक्शन को वो उसकी वेलोसिटी उसको चेंज करता है, ठीक है। तो ये था हमारी GURUNEETi, अ, 6 का एक पार्ट था, जिसमें आपको केमिकल बॉन्डिंग और सरफेस केमिस्ट्री के बारे में डिस्कस किया। आपको ने अच्छे से तैयारी कर रखी होगी, आपकी एग्जाम बहुत पास में आ रही है। All the very best.